हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज जो MCQ मैं लेके आया हूँ उस चैप्टर का नाम है MCQ for NSAID, non steroidal anti inflammatory drugs। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है नाम से ही। जब मैंने इसका वीडियो बनाया था, जिसने वीडियो देखा है वो भी ठीक, जिसने नहीं देखा वो भी ठीक। लेकिन मेरा अपना ये कहना है कि जब भी आप किसी भी टॉपिक का MCQ पे आप जाइए तो MCQ में क्या है, ये आपका एक तरह से देखा जाए तो क्या है, टेस्ट पेपर। पहले आप वीडियो देखिए, वीडियो कहाँ पे है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो पहले वीडियो देखिए और वीडियो देखने के बाद फिर अपने आप को टेस्ट कीजिए कि कितना परसेंट आप कर पा रहे हो और कहीं गलत हो जा रहा है या कंफ्यूज हो रहे हो तो ये नहीं कि आंसर देख लो और आगे बढ़ जाओ, रट लो, वापस से जाइए वीडियो में, क्योंकि एक चीज़ देखने जाओगे दो चीज़ें और पता चलेंगी, समझ गए। यही तरीका होता है MCQ का सॉल्व करने का। दूसरा, सवाल को बहुत अच्छे से, जो भी क्वेश्चन दिया गया है पूरे क्वेश्चन को बहुत केयरफुली पढ़िए और चार के चारों जो भी ऑप्शन दिए हैं उनको भी पूरी तरह से पढ़िए। ऐसा नहीं है कि पहला आपको मिल गया बस टिक किया और भाग लिए अगले वाले पे, ऐसा कुछ भी नहीं है। चारों बहुत अच्छे से देखिए। कभी-कभी होता है या तो चारों नहीं होते हैं, कभी-कभी चारों होते हैं, समझ गए, या दो हुए। नाम ही है क्या, मल्टीपल चॉइस, राइट। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान रखिए। ओके, तो अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन पे क्या है, सिम्टम्स ऑफ NSAID। सिम्टम्स जब मैंने पढ़ाया था तो मैंने कहा, क्या बताया था कि कोई मधुमक्खी काट ले, कोई चींटी काट ले तो क्या होगा भाई, क्या होता है पहले भाई, पेन होगा, रेडनेस होगी, टेम्परेचर बढ़ेगा वहाँ पे, स्वेलिंग होगी, लॉस ऑफ फंक्शन हो गए। पाँच पाँच मैंने बताए थे ना इसके सिम्टम्स। ठीक है, तो क्या क्या दिया हुआ है भाई, पेन दिया हुआ है, रेडनेस दी है, हीट दी है। अब इसमें ऐसा तो है नहीं कि खाली पेन मिल गया तो हम पेन पे टिक किए कि भाई हाँ चलो पेन मिल गया है। आगे के भी पढ़िए तो पेन भी होता है, रेडनेस भी होता है, हीट भी होता है। तो अप्रोप्रिएट आंसर क्या, ऑल, यानी इसका जो आंसर है वो क्या है, ऑल। फिर NSAID inhibit the synthesis of, जब हमने पढ़ाई करी थी तो हमने बाकायदे लेआउट बनाया था किसका, कि भाई आपकी जो फास्फोलिपिड की सेल मेम्ब्रेन होती है उस पर जब कोई इंजरी होती है तो क्या होता है, फास्फोलाइपेज एंजाइम क्या करता है, अराकिडोनिक एसिड बनाता है। अराकिडोनिक एसिड से फिर कॉक्स और लॉक्स क्या बनाते हैं, ल्यूकोट्रिन्स और प्रोस्टाग्लैंडिन्स। ठीक, और प्रोस्टाग्लैंडिन्स ल्यूकोट्रिन्स यही आपके होते थे इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स, राइट। इसका मतलब हमारा पॉइंट का क्या है, प्रोस्टाग्लैंडिन और ल्यूकोट्रिन्स जहाँ पे भी दिख गया वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे क्या है, गैस्ट्रिन का कोई रोल है, कोई नहीं है, सेक्रेटिन कोई रोल नहीं है, सलाइवा कोई रोल नहीं है। तो जवाब हमारा क्या सही है, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, राइट। अब बात करें IUPAC of इंडोमेथासिन की।
अब यहाँ पे पॉइंट जो है फंसने वाला इसलिए है कि आपको स्ट्रक्चर पे ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि जब भी आईयूपीएसी आते हैं ये काफ़ी मच सिमिलर होते हैं, देखने में सिमिलर होते हैं। आप यहीं पे देखो, वन पोजीशन पे तीनों लगे हैं, यहाँ पे फोर क्लोरोबेंजोइल लगा हुआ है, यहाँ थ्री क्लोरोबेंजोइल, यहाँ फोर क्लोरोबेंजोइल, यानी कि ये डिफरेंट है, ये दो सेम है, ठीक है। अब हम फटाफट यहाँ से कुछ नहीं पता चलने वाला, तुरंत स्ट्रक्चर बना लेंगे। स्ट्रक्चर जैसे बनाएंगे ये देखेंगे क्या है, वन पोजीशन पे फोर क्लोरोबेंजोइल लगा है, वन पोजीशन पे फोर क्लोरोबेंजोइल लगा है, यानी या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है। थ्री का इसका ये तो सीधे क्रॉस हो गया, तो हो ही नहीं सकता, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, क्या है, फाइव मेथॉक्सी, फाइव पोजीशन पे मेथॉक्सी है, हम्म, सेकंड वाला क्रॉस हो गया, इससे मतलब नहीं है। अच्छा इस पे क्या है, देखो सी पे, सी पे क्या है, इथॉक्सी, लेकिन लगा क्या है फाइव पे, मेथॉक्सी, इसका मतलब ये भी आपका क्रॉस हो गया। यहाँ तक ये सही है। आगे बढ़ते हैं, टू मिथाइल, ऐसा नहीं है कि ये क्रॉस हो गए तो मैं इसको टिक कर दूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक जवाब नन ऑफ the above, ऐसा भी हो सकता है कि इनमें से कोई भी सही ना हो, ठीक। फिर क्या है, टू मिथाइल, टू मिथाइल हो गया, इंडोल रिंग हो गई आपकी, और थ्री पोजीशन पे एसिटिक एसिड, यानी कि ये अप्रोप्रिएट है और हमारा ये सही है, राइट। तो इस तरह से हम मल्टीपल चॉइस का जवाब देते हैं। Indomethacin used in the treatment of, अगर आपने पढ़ा हो तो मैंने बाकायदे इसके पिक्चर्स दिखाए थे, रूमेटिक डिसऑर्डर्स है ना, कलरफुल पिक्चर्स थे, और गाउट, ठीक है। लास्ट में जो मैंने दिखाया था तो इनके पिक्चर्स के साथ दिखाया था कि इंडोमेथासिन यूज होता है रूमेटिक डिसऑर्डर और एक्यूट गाउट में, ठीक। अब अगला क्वेश्चन क्या है, कलर ऑफ इंडोमेथासिन। अगर आपने प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं इसकी तो आप देखते जाओ, जैसे इसमें ऑप्शन क्या है, reddish brown, pale yellow, orange या कलरलेस, तो कलरलेस भी नहीं था। तो अगर आपको प्रॉपर्टीज़ याद हो तो उसमें मैंने बताया था कि इसका पेल येलो कलर का क्रिस्टल्स होता है, ठीक। सॉल्युबिलिटी की अगर हम बात करें तो ये वाटर में इनसॉल्युबल था, क्लोरोफॉर्म अल्कोहल ईथर में ये सॉल्युबल था, ठीक है, यानी हमारा जवाब क्या होगा, B. Melting point of phenyl butazone की अगर बात करें तो 104 से 106 डिग्री सेल्सियस था, तो उसके अप्रोप्रिएट कौन सा आ रहा है, 104 से, यानी हमारा ए सही हो जाएगा, ठीक। अब हम बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सॉल्युबिलिटी ऑफ फिनाइल ब्यूटाजोन, जितने भी आपके NSAID हैं उसमें 99% आपके वाटर इनसॉल्युबल हैं, इससे ध्यान रखो, 99% आपके वाटर इनसॉल्युबल हैं, ठीक है। इस पॉइंट को कहीं भी नोट करके लिख लो, या आगे बहुत हेल्प करेगा आपकी, ठीक। सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं तो क्या है भाई, वाटर में तो इनसॉल्युबल है, यानी ये नहीं होगा। क्लोरोफॉर्म में सॉल्युबल है, ठीक। ए एंड बी भी नहीं होगा और डी भी नहीं होगा, यानी हमारा बी जो है अप्रोप्रिएट आंसर है। फिर कलर ऑफ फिनाइल ब्यूटाजोन, जब हमने इसको पढ़ा था तो हमने बताया था कि इसका वाइट कलर का या फिर कलरलेस क्रिस्टल्स होते हैं, या तो कलरलेस होते हैं या वाइट कलर के क्रिस्टल्स होते हैं, यानी हमारा ए सही है, ठीक। यूज़ ऑफ फिनाइल ब्यूटाजोन, अब फिनाइल ब्यूटाजोन क्या है, ये आपका N S A I D drugs है, और N S A I D drugs क्या करते हैं, इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स को क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, मीन्स उनको सिक्रेट नहीं होने देते, और जब नहीं होने देते इसीलिए जो है इन्फ्लामेशन के सिम्टम्स शो नहीं होते हैं। तो कौन कौन से हैं, जैसे प्रोस्टाग्लैंडिन भी सही है और ल्यूकोट्रिन्स भी सही है, यानी हमारा जवाब ए एंड बी दोनों होगा, ठीक। ऐसा नहीं कि प्रोस्टाग्लैंडिन देख लिया, ए पे टिक किया और मान लिया कि सही है, ऐसा नहीं होता, ठीक। फिर स्ट्रक्चर ऑफ इंडोमेथासिन, यहाँ पे भी आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। अब ध्यान से देखो ए वाले को, ए वाले को ध्यान से देखिए, पांचवीं पोजीशन पे नंबरिंग करो, one two three four five six seven. देखो वन पोजीशन पे बेंजोइल लगा है, यहाँ पे भी लगा है। टू पोजीशन पे मिथाइल है, दोनों जगह है। थ्री पोजीशन पे एसिटिक एसिड है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, यहाँ तक कोई डिफरेंस नहीं, दोनों में इंडोल रिंग भी है। अरे वाह, ये तो बहुत सिमिलर हो गया। अब देखो डिसाइड कौन सा ग्रुप कर रहा है, डिसाइड कर रहा है मेथॉक्सी। यहाँ पे मेथॉक्सी सिक्स पोजीशन पे है और यहाँ मेथॉक्सी फाइव पोजीशन पे है। अगर आई यू पी ए सी की बात करें तो आई यू पी ए सी में फाइव मेथॉक्सी था, ये ध्यान देना पड़ेगा। इसका मतलब हमारा ए सही है, ठीक है। तो ये ग्यारह क्वेश्चन हो गए। अब हम बारहवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बारहवां क्वेश्चन, बारहवां क्वेश्चन हमारा क्या है, एराइल एसिड डेरिवेटिव, ठीक है। अब एराइल एसिड डेरिवेटिव जब हमने इंडोमिथासिन का स्ट्रक्चर देखा था तो उसमें हमने देखा था इंडोल रिंग थी और एसिटिक एसिड था, तो कौन सा था, अगर क्लासिफिकेशन देखा हो तो मैंने एराइल एसिटिक डेरिवेटिव में आपको इंडोमिथासिन पढ़ाया था, ठीक है। फिनाइल ब्यूटाजोन और ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन तो उसमें था नहीं, तो इसलिए हमारा राइट आंसर क्या है, ए। अब I U P A C norm of phenyl butazone की अगर बात की जाए तो देखो पहले क्या है, three butyl one two diphenyl pyrazolidine three five dione, ठीक। अब पहली चीज़ तो थ्री ब्यूटाइल नहीं था, क्योंकि स्ट्रक्चर देखो क्या है, स्ट्रक्चर उसका कैसे था, यहाँ पे दो डबल बॉन्ड लगे थे, यहाँ पे C S two whole thrice C S three यानी कि ब्यूटेन था, और इधर हमारा क्या था, बेंजीन रिंग थी, राइट।
तो ये स्ट्रक्चर था हमारा किसका, फिनाइल ब्यूटाजोन का, ठीक है। तो अगर हम नंबरिंग करें तो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, यानी कि क्या होगा हमारा थ्री और फाइव पोजीशन पे डाइओन है, थ्री और फाइव पोजीशन पे डाइओन है, यहाँ थ्री सिक्स हो गया, यानी ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक। अब दूसरा क्या है, दूसरा और मार्किंग हमारा फोर्थ पोजीशन पे क्या है, फोर्थ पोजीशन पे ब्यूटाइल है, यानी फोर ब्यूटाइल। अब यहाँ पे देखो ये तो हो ही नहीं सकता, ये क्रॉस हो गया, तो प्योर ब्यूटाइल यहाँ पे है, यानी यहाँ पे थ्री ब्यूटाइल है, ये भी क्रॉस हो गया, ये नहीं हो सकता। अब बचा के आगे देखते हैं, वन टू डाईफिनाइल, वन और टू पे दो फिनाइल रिंग लगे हुए हैं, ठीक। पायराजोलिडीन, ये पायराजोलिडीन रिंग है, यानी कि हमारा जो दूसरा आंसर है वो क्या है, सही है, ठीक। अब other acid of phenyl butazone, other name of phenyl butazone, अगर हमने ध्यान से पढ़ा हो तो फिनाइल ब्यूटाजोन में इंडोसिड, इंडोमिथासिन, इंडोसिन, इंडोमिथासिन तो किसका है, इंडोमिथासिन का ही ब्रांड नेम है। आइबुप्रोफेन तो आइबुप्रोफेन है, इसका मतलब फिनाइल ब्यूटाजोन का यहाँ पे कोई भी अदर नेम नहीं लिखा, यानी नन। ऐसे भी क्वेश्चन हो सकते हैं कि ऊपर का कोई भी जवाब सही ना हो, मतलब माइंड सेट ये मत रखना कि किसी न किसी पे टिक करना ही है, ऐसा भी नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है कि ऊपर वाले जितने जवाब हैं सारे गलत हैं, ठीक। तो इसलिए हर सवाल के जवाब को बहुत अच्छे से देखना। सॉल्युबिलिटी ऑफ आइबुप्रोफेन की अगर बात करें तो हम पहले ही बता चुके हैं कि एंटी इन्फ्लामेटरी जित-, वो सॉरी जो जितने भी NSAIDs हैं हमारे, वो कैसे हैं, हमारे वाटर इंसॉल्युबल है मैक्सिमम, ठीक, यानी सॉल्युबिलिटी हमारी क्लोरोफॉर्म होगी, ठीक। एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट्स की बात करें तो इंडोमिथासिन है, फ्यूरोसेमाइड है, यूरिया है, आयोपैनाइक एसिड है, ठीक। तो फ्रूसेमाइड हमारा क्या हो गया, एंटीडायूरेटिक हो गया, यूरिया भी एंटीडायूरेटिक हो गया, आयोपैनोइक एसिड हमारा डायग्नोस्टिक एजेंट हो गया। फिर इंडोमिथासिन की बात करें तो इंडोमिथासिन हमारा कैसा है, एनसेड है, ठीक है। तो यानी हमारा सही जवाब कौन सा है, इंडोमिथासिन, ठीक। अब स्ट्रक्चर ऑफ फिनाइल ब्यूटाजोन की बात करें, आप देखो ध्यान से, फिनाइल ब्यूटाजोन की स्ट्रक्चर, दोनों स्ट्रक्चर सेम है। यहाँ पे बेंजीन रिंग लगा दी, यहाँ सी सिक्स एच फाइव लगा दिया है, लेकिन एक झटके में देखोगे तो आपको लगेगा ये सही, क्यों, क्योंकि आपने यही पढ़ा है, ठीक है। लेकिन चाहे बेंजीन रिंग लगाओ चाहे सी सिक्स एच फाइव लगाओ, बात तो वही हो गई ना। इसका मतलब हमारे दोनों सही हैं, ए एंड बी। तो जब तक एकदम क्लियर नहीं स्ट्रक्चर होगा तब तक ये डाउट बना रहेगा, ठीक है। अब बेंजोन इज ऑल्सो कॉल्ड, तो बेंजोन किसका है ब्रांड नेम, अगर देखा जाए तो फिनाइल ब्यूटाजोन, यानी हमारा जवाब बी जो है वो सही है, ठीक है। अब मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइबुप्रोफेन 76 से 78 होता है, यानी 76 हमारा जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है, यानी हमारा जवाब क्या होगा, 76। ऑर्डर ऑफ इंडोमिथासिन की अगर हम बात करें तो इंडोमिथासिन में किसी तरह का ऑर्डर नहीं होता है, यानी कि ये कैसा होगा, ऑर्डर लेस होता है। ठीक है, तो इस तरह से 20 क्वेश्चन हमारे लगभग लगभग सही हुए, जो उम्मीद करते हैं कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। ठीक, आगे के चैप्टर्स के भी क्वेश्चन हम लोग इसी तरह प्रोवाइड कराते रहेंगे। ठीक, किसी भी सब किसी भी वीडियो को अगर आपको देखना है तो सारे वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, बाकायदे वहाँ पे जाके उस पर क्लिक करेंगे तो फिर अच्छा कुछ चीज़ और कुछ बच्चे बता रहे थे जैसे बोर्ड क्या है कभी-कभी साफ थोड़ा कम दिखता है। ठीक है, तो यूट्यूब जैसे आप ओपन करते हैं उस पर जब क्लिक करेंगे तो साइड की तरफ तीन डॉट्स हैं, थ्री डॉट्स पे आप क्लिक कीजिए, नीचे आएगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे पिक्सल का ऑप्शन है, आप 480 या 320, 360 पे आप देखिए, और 720 तक भी है, लेकिन 720 है, 1080 है, 1080 तक भी हमारा वीडियो क्या है, ब्रेक नहीं होगा, मीन्स टूटेगा नहीं। तो आप 720 तक भी देख सकते हैं, 400 वैसे 480 पे एकदम क्लियर दिखता है। ठीक है, उसको जूम करके भी आप देख सकते हो तो आपको क्लियर दिखेगा। और कोई समस्या हो तो आप पूछ सकते हो मुझसे। Okay, bye.